ये जो अक्टूबर नवंबर का मौसम रहता है दोस्तों, इस तरह से क्रिसमस ट्री, पाइन ट्री या एरोकेरिया के जो ये पौधे रहते हैं, इनकी रिपोर्टिंग के लिए बहुत बढ़िया रहता है। अगर आपके पास भी इनके पुराने रूट बाउंड प्लांट है जो गमले में पूरी तरह से रूट बाउंड हो चुके हैं, तो क्योंकि ये हिली एरिया का प्लांट है, इसको ठंडा क्लाइमेट जो है वो पसंद रहता है, तो इस मौसम में आप इन पौधों की इस तरह से कुछ देखिए रूट ट्रिमिंग कीजिएगा। पुराने पौधे को गमले में से निकाल कर अच्छे तरह से जो भी टैप रूट्स रहती हैं, मोटी मोटी रूट्स रहती हैं, उन सभी को कट करके तो पौधे को कुछ इस तरह से रूट बॉल के साथ जो बिल्कुल है वो रेडी कर लीजिए। ऐसा करने के बाद आप इस पौधे की जो है वो नई मिट्टी में और नए गमले में रिपॉटिंग कीजिए।